मैं पुरुष नहीं बनना चाहती हूँ, पुरुषों के विरुद्ध विद्रोह करना चाहती हूँ। इसलिए कि पुरुष क्यों सब बातों में सर्वश्रेष्ठ बनते हैं, स्त्रियां क्यों उनसे हीन समझी जाती हैं। दिलीप अब तक चुप बैठा था, अब वह जोश में आकर हथेली पर मुक्का मारकर बोला, ब्रेवो रजजी, मैं तुम्हारे साथ हूँ, मगर मैं तुम दोनों का मुकाबला करने को तैयार हूँ। पुरुष श्रेष्ठ हैं और श्रेष्ठ रहेंगे। राजेंद्र ने पैंतरा बदलकर नकली क्रोध और गंभीरता से कहा। फिर उसने जरा हंसकर कहा, मगर यह विद्रोह उठा कैसे रजनी? रजनी ने नथुने फुला और भौहों में बल डालकर कहा, कल से अम्मा ने और बाबूजी ने घर भर को सिर पर उठा रखा है। पचास तो पकवान बनाए हैं, रात भर खटखट रही। नौकर चाकरों की नाक में दम। भैया आ रहे हैं, भैया आ रहे हैं। मैं भी तो आती हूं, तब तो कोई कुछ नहीं करता। तुम पुरुष लोगों की सब जगह प्रधानता है, सब जगह इज्जत है। मैं इसे सहन नहीं करूंगी। रजनी ने खूब जोर और उबाल में आकर यह बात कही। डॉट सब कैफियत सुनकर राजेंद्र हंसते हंसते लोटपोट हो गया। उसने कहा, ठहर, मैं अभी तेरा विद्रोह दमन करता हूँ। डॉट वह दौड़कर नीचे गया और क्षण भर ही में एक बड़ा सा बंडल ला, उसे खोल उसमें से साड़ियाँ, कंधे, लेवेंडर, सेंट, क्रीम और न जाने क्या क्या निकाल निकाल कर रजनी पर फेंकने लगा। यह सब देख रजनी खिलखिलाकर हंस पड़ी। विद्रोह दमन हो गया। डॉट दुलारी जलपान ले आई, तीनों बैठकर खाने लगे। राजेंद्र ने कहा, खो विद्रोह कैसे मजे में दमन हुआ, वह फिर भड़क उठेगा, वह फिर दमन कर दिया जाएगा, पर इस दमन में कितना गोला बारूद खर्च होता है, दमन करके शान भी कितनी बनती है। एक बार फिर तीनों प्राणी ठहाका मारकर हंस दिए। जलपान समाप्त हो गया। डॉट दिलीप बाबू और रजनी में बड़ी जल्दी पट गई। राजेंद्र बाबू तो दिन भर गांव की जमींदारी की, खेतों की मटरगश्त लगाते और दिलीप महाशय लाइब्रेरी में आराम कुर्सी पर रजनी की प्रतीक्षा में पड़े रहते। अवकाश पाते ही रजनी वहां पहुंच जाती। उसके पहुंचते ही बड़े जोर शोर से किसी सामाजिक विषय पर विवाद छिड़ जाता, पर सबसे प्रधान विषय होता था स्त्री स्वतंत्रता। इस विषय पर दिलीप महाशय रजनी का विरोध नहीं करते थे, प्रश्रय देते थे और यदि बीच में राजेंद्र आ पड़ते प्रश्रय देते थे और यदि बीच में रा।